मैं पूजा आज आप लोग के लिए लेके आई हूं इटली की रेसिपी यह बहुत ही इजी रेसिपी है गाइस तो वीडियो स्टार्ट करने सब्सक्राइब जरूर करेगा तो चली ज्यादा बाते ना करते हैं वीडियो स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हम लेंगे चावल आप चाहे तो इटली का भी चावल ले सकते हैं आप चाहे तो अपने घर का भी चावल यूस कर सकते हैं तो मैं ले रही हूं तीन ग्लास चावल को मुझे थोड़ा ज्यादा क्वैं बनाना था तो आप मुझे इतना लेना आप उसे साब से चावल लीजे तो तीन ग्लास च चावल भी यूज कर सकते हैं तो आप देसकते हम इसको अच्छे से वाश कर लेंगे तीन से चार बार आप वाश करके तब इसको रखे क्योंकि यह पानी जो है इंको बाद में यूज करना है अब में ले रहें उरत का डाल एक ग्लास तीन ग्लास अब ध्यान दिजेगा तीन चावल लिया है एक ग्लास मैंने उरत का डाल लिया है अब हम इसको भी अच्छे से वाश कर लेंगे तीन से चार वर क्योंकि इसका पानी हम यूज कर सकते हैं अब हम इसको रख देंगे आठ से दस घंटे के लिए रेस्ट पर तो अब हम ले रहें दो दो चमश मेथी मेथी के दाने दो बड़े चमश मेरे छोड़ा जमश इसको लिए थोड़ा सव लिया तो तो बड़े चमश इसको भी हम धोकि उसी के साथ रख देंगे तो आप देख सकते हैं यह आठ से दस घंटे बाद मैंने सो लगभग बारा घंटे हो गयते विकि मैंने सुभव ही गोई था फिर रात को मैंने इसको पीसा था आप मेह सकते हैं सब अच्छे से फूल चुका है डाल भी चावल भी और मेथी भी बहुत अच्छे से फूल मैंने से मैती भी ये करतेंगे इसका आप ऐसी को ईड़ करके पानी के साथ एक प्र्षित मैंने तुट भी देखो कि मैंने पानी भी स्यमें वही पानी में डाल देती हुँ इसमें आप चाहें ऑसे हहे भी कि जाल सकते हो हम र terce से पीष ना है कि थोड़ा सा भी इसमें वह नहीं होना चाहिए थोड़ा स reverse नहीं होना च्याभर को में फोड़ा पीषन पानी को मैंने उसमें दाला था आप देख सकते एदम अच्छे से पीसेंगे थोड़ा थोड़ा इसमें एक फ्रश्ट दो दाना होता है वेसा होना चाहिए एकदम महीं ने पिसना है सारे चावल को पिस लेंगे उसी बाद इसको अच्छी तरीके से मिलाएंगे अब पानी डाल दे और बहार का पाई नहीं डालेगा जो भी गोय हो पानी आ पुसी को डालेगा इतना पाई डालेगा कि इस पतला बैटर हो जाए नॉर्मल इतली जो थोड़ा थीक बैटर होता है वैसी रखिएगा थीन बैटर मत करिएगा थीक बैटर रहना चाहिए तो उसको फूलने कि उतना ज्यादा मिश्री अच्छे से फूल के बनेगा मैंने रात को नमक यड़ नहीं किया था मैं दीन में इन आउकाण करूंगी आप देख सेंजेटना अच्छे से फूल आ था हमारा इतली एदम बैटर एदन परफेक्ट है हुं किसमें नमक एक करेंगे आपना अड़ करके सभावर कि अगर रात को याइड्ट प्ल सब बनाना पड़ता उसके लिए घर आप थोड़कि च। आप यूज करrier किसे मिला लेंगे थोड़ा नमक कम हुआ था इसके लिए मैं दुबारा से नमक एड़ किया था इसमें अब हर टेस्ट कर ले अब इटली का साचा ले लेंगे उसमें अब अच्छी से अगर आपके पर साचा नहीं तो आप कढ़ाई में बना सकते हैं अब मुझे कमेंट करके जरू बताया कि अगर आपको कढ़ाई में देखना है कैसे बनता है तो ऐसे इन ते साथ हैं सब में ऐसे लालेंगे आप देख सकते हैं पाने माने रख दिया था गरम होने के लिए बहुत आराम से रखिएगा ताके आप जले नहीं आ हम इसको ढब देंगे आप देख सकते हैं अगर 8 नियुक आठ से 10 मिनेट चेक कर सकते थोड़ा-थोड़ा थाक च्छा तो इसको यह से रख दूंगी और कैसे को बंद कर दूंगी थोड़ा दिर बाद में इसको खोलूंगी जब इसमें ठंडा होजाएगा थंडा हनोगा फूलका घरम रहे तो आप देख सकते हैं मारा इटली बनके रेडी हो गया है बहुत ज्यादा अच्छा बहुत ज्यादा टेस्टी बना था गाइस अगर आप लोगे वेटरी ट्राइए करेए तो प्लीज अगर आप लोगों अच्छा लगे तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब टू मैं चैनल बाइ गाइस